नमस्कार, चार का चक्रव्यूह में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। नेता हो या अपराधी, आतंकी हो या जिहादी, कौन किसके चक्रव्यूह में फंसा, इस शो में आपको विस्तार से बताएंगे। चक्रव्यूह में आज सबसे पहले बात Agnipath योजना के तहत जाति प्रमाण पत्र मांगे जाने से बौखला है विपक्ष की, जिसने केंद्र सरकार पर Agnipath योजना में भेदभाव कर युवाओं की भर्ती के गंभीर आरोप लगाए हैं। फिर बात करेंगे Supreme Court के चक्रव्यूह में फंसी जिहादी गैंग की, क्योंकि Supreme Court ने nupur Sharma को अंतरिम राहत देते हुए 10 अगस्त तक पैगंबर मामले में नुपुर के खिलाफ किसी भी कड़ी कार्रवाई पर रोक लगा दी है। चक्रव्यूह की तीसरी खबर में बात करेंगे पीएम मोदी के चक्रकाल में फंसे PFI की, जिस पर भारत को इस्लामिक देश बनाने की साजिश करने वाले आतंकियों ने बड़े खुलासे किए हैं और PFI ने फिर एक नया ड्रामा शुरू कर दिया है। चौथी और आखिरी खबर में बात करेंगे उपराष्ट्रपति चुनाव के चक्रव्यूह में फंसे विपक्ष की, जो अपने उम्मीदवार Margaret Alva के पुराने विवादों के चलते बिखरता दिखाई दे रहा है। चलिए शुरुआत करते हैं चक्रव्यूह की और सबसे पहले बात केंद्र की Agnipath योजना पर बवाल कर मोदी सरकार के खिलाफ माहौल बनाने वाले विपक्ष की। केंद्र सरकार की ओर से लाई गई Agnipath scheme पर बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। संसद में इस मुद्दे को जोर शोर से उठाया जा रहा है। दिल्ली हाई कोर्ट में भी इस स्कीम के खिलाफ याचिकाएं दायर की गई हैं, जिस पर अब सुनवाई होगी। विपक्ष ने स्कीम को लेकर लगातार मोदी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला हुआ है और इसी बीच अब एक नया बवाल खड़ा हो गया है, जिसमें सेना भर्ती के लिए अभ्यर्थियों के जाति प्रमाण पत्र मांगे जाने का नया मामला गर्मा गया है। इसे लेकर अब विपक्ष को बजाने के लिए एक नया ढोल मिल गया है, जिसमें विपक्ष की ओर से सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि भारत के इतिहास में पहली बार सेना भर्ती में जाति पूछी जा रही है। इसी सिलसिले में आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह की ओर से caste सर्टिफिकेट और रिलीजन सर्टिफिकेट को लाल रंग का निशान लगाकर एक स्क्रीनशॉट ट्वीट कर केंद्र सरकार पर गंभीर आरोप लगाए गए हैं। कांग्रेस हो या फिर खुद BJP सांसद वरुण गांधी हो, दिल्ली से बिहार तक हर तरफ इस मामले में केंद्र सरकार को कटघरे में खड़ा कर उस पर सेना भर्ती में जाति के आधार पर भेदभाव का आरोप लगाया जा रहा है। सीधे ये कहा जा रहा है कि इंडियन आर्मी जाति के आधार पर भर्ती करना चाहती है, पिछड़े और जनजातीय लोगों के साथ भेदभाव करना चाहती है। लेकिन विपक्ष को करारा जवाब देते हुए सेना की ओर से उनके सभी सवालों पर विराम लगा दिया गया है। सेना ने साफ कर दिया है कि पहले भी सेना की भर्तियों में जाति प्रमाण पत्र मांगा जाता था, ऐसे में अग्निवीर योजना के लिए अगर जाति प्रमाण पत्र मांगे जा रहे हैं तो इसमें कुछ भी नया नहीं है। सेना का साफ कहना है कि देश के जवान सर्वोच्च बलिदान के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। ऐसे में शहीदों के अंतिम संस्कार के लिए धर्म जानना जरूरी होता है, इसीलिए जाति प्रमाण पत्र की आवश्यकता पड़ती है। जाति और धर्म प्रमाण पत्र पहले भी मांगे जाते रहे हैं। जैसे ही सेना में भर्ती होती है, धर्म और जाति पूछी जाती है। सेना के पास सैनिक की पूरी जानकारी होनी चाहिए और सेना हर तरह से सैनिक की परंपरा का ख्याल रखती है। विपक्ष की ओर से लगातार Agnipath योजना को लेकर मोदी सरकार के खिलाफ माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है। पहले इस योजना की घोषणा पर युवाओं को भड़काया गया, जिससे देश में आगजनी की तमाम घटनाएं सामने आई। फिर भी Agnipath योजना के तहत सेना ने भर्ती शुरू कर दी और अब माहौल बनाने वाले ये लोग केवल देखते ही रह गए। अब जब इनके पास कोई और मुद्दा नहीं बचा है तो सेना में भर्ती के वक्त जाति पूछे जाने को लेकर इन्होंने नया विवाद खड़ा कर दिया, जिससे केवल मोदी सरकार के खिलाफ ये माहौल बनाया जा सके। यहाँ सेना ने मोदी विरोधी गैंग को फिर एक बार Agnipath योजना पर राजनीति को लेकर लताड़ा है, तो दूसरी तरफ Supreme Court में nupur Sharma की याचिका पर सुनवाई हुई और इस बार नुपुर को घेरने के बजाय Supreme Court से उन्हें अंतरिम राहत मिल गई है। पैगंबर मामले में Supreme Court ने नुपुर की याचिका पर सुनवाई के दौरान अब फैसला सुनाया है कि 10 अगस्त तक इस मामले में नुपुर के खिलाफ कोई कड़ी कार्रवाई नहीं होगी और अब याचिका पर आगे की सुनवाई के लिए 10 अगस्त का दिन भी तय किया गया है। दिलचस्प बात तो ये रही कि इस बार भी nupur Sharma की याचिका पर सुनवाई करने वाले जज जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जेबी पारदीवाला ही थे। पिछली बार याचिका पर सुनवाई करने के दौरान यही जज थे जिन्होंने देश का माहौल बिगड़ने और उदयपुर में कन्हैया लाल की हत्या के लिए नुपुर को जिम्मेदार ठहराया था। लेकिन जजों की टिप्पणी के बाद हर तरफ उनका विरोध हुआ, उन पर महाअभियोग चलाने की मांग की जाने लगी और उनकी इस टिप्पणी को गैर जिम्मेदाराना तक करार दिया गया। इतना ही नहीं, Supreme Court के इन्हीं दोनों जजों की ऐसी टिप्पणी के बाद जिहादी गैंग को और बढ़ावा मिल गया। खुलेआम nupur Sharma को जान से मारने की धमकी दी जाने लगी। उनके परिवार को भी इसी तरह की धमकी मिली। पैगंबर के अपमान के नाम पर देश को दंगों की आग में झोंकने की तैयारी कर ली गई। उदयपुर से लेकर बिहार तक नुपुर को मारने और देश का माहौल बिगाड़ने का प्लान बनाया गया। PFI ने लोगों को जिहाद के रास्ते पर ढकेलना शुरू कर दिया। भारत को एक इस्लामिक राष्ट्र बनाकर बीस सैंतालीस तक यहां शरिया कानून लागू किए जाने के मिशन पर काम शुरू कर दिया गया और इन सब के पीछे हवाला Supreme Court के जजों की टिप्पणी का दिया गया।
हद तो तब हो गई जब पाकिस्तान से एक शख्स ने भारत में घुसपैठ की कोशिश की, वो भी सिर्फ nupur Sharma को मारने के लिए, जिसे बीएसएफ ने कल ही श्रीगंगानगर से धर दबोचा है। एक आदमी महज नुपुर का वीडियो देख लेता है तो उसे चाकू से मारने के लिए लोग उसके पीछे दौड़ पड़ते हैं। nupur Sharma का समर्थन करने के लिए लोगों को जान से मारने की धमकी दी जाने लगती है। लेकिन अब पब्लिक प्रेशर में आके Supreme Court के जजों ने अपने फैसले में बदलाव कर लिया, जिससे वो जिहादी गैंग जो अब तक Supreme Court का हवाला देकर अपनी नापाक साजिशों को अंजाम दे रहा था, उसे मुंह पर ताला लग गया है। जैसा मैंने आपको बताया कि नुपुर की पहली याचिका पर सुनवाई के दौरान जो टिप्पणी जजों ने की थी, उससे जिहादी गैंग को बढ़ावा मिल गया और देश में PFI अपनी नापाक साजिशों को अंजाम देने में जुट गया। बिहार में PFI के टेरर मॉड्यूल का खुलासा हुआ, जिसमें बीस सैंतालीस तक भारत को इस्लामिक देश बनाने के लिए साजिश की गई। इसे अंजाम तक पहुंचाने के लिए युवाओं का ब्रेन वॉश कर उन्हें बहत्तर हूरों का लालच देकर ट्रेनिंग दी गई। बाकायदा आतंक की पाठशाला बिहार के Phulwarisharif में खोल दी गई, लेकिन आईबी के इनपुट से इस पूरी साजिश का पर्दाफाश किया गया और अहम बात, इसके साजिशकर्ता भी पकड़े गए। अब इस मामले में रोज नए खुलासे हो रहे हैं। इस बार जो खुलासा हुआ है उसमें संदिग्ध आतंकी Athar Parvez और Armaan Malik ने बिहार में पंद्रह हजार से अधिक मुस्लिम युवाओं को आतंकी ट्रेनिंग दिए जाने का खुलासा किया है। पूरे मामले में जानकारी मिली है कि शारीरिक शिक्षा के नाम पर मुस्लिम युवाओं को आतंक की ट्रेनिंग दी जा रही थी। बिहार में इन ठिकानों पर PFI अब तक पंद्रह हजार से ज्यादा मुस्लिम युवाओं को अस्त्र शस्त्र चलाने की ट्रेनिंग दे चुकी है। युवाओं को ट्रेनिंग देने के लिए राज्य में करीब बारह जिलों में ऑफिस खोला गया था, जबकि पूर्णिया को PFI का हेडक्वार्टर बनाया गया था। इनसे ही आतंकी मरगूब ने आतंकी संगठन गजवाए हिंद के स्लीपर सेल बना रखे थे, जिसका मकसद बीस तेईस में देश के खिलाफ जिहाद करना था। दक्षिण भारत के केरल और कर्नाटक से युवाओं को ट्रेनिंग देने के लिए ट्रेनर्स को बुलाया गया था, जिनके नाम भी इन आतंकियों ने पूछताछ में उगले हैं। इसके अलावा दोनों आतंकियों ने PFI की आड़ में दो अन्य विंग और सीमी के पूर्व सदस्यों को संगठन में जोड़ने का उद्देश्य भी पुलिस को बताया है। रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि PFI के बैंक अकाउंट्स में करीब नब्बे लाख रुपए के ट्रांजैक्शन किए जाने का सबूत मिला है। देश विरोधी गतिविधियों की इस बड़ी साजिश की जांच अब एनआईए और ईडी कर सकते हैं। लेकिन इतना सब होने के बाद अब PFI का नया ड्रामा शुरू हो गया है। बिहार पुलिस को आठ पन्नों वाले PFI के दस्तावेज बरामद हुए थे, जिसमें PFI के टेरर मॉड्यूल का खुलासा हो गया था उसमें PFI की खौफनाक साजिशों का पता चला था। लेकिन अब PFI के लोग सड़कों पर उतरकर इस जिहादी संगठन का बचाव कर रहे हैं। इस कट्टर इस्लामिक संगठन का झंडा हाथ में लेकर Patna Police का ही विरोध करने में लगे हैं और इस साजिश को पुलिस की मनगढ़ंत कहानी बता रहे हैं। जो आतंकी PFI पर खुलासे कर रहे हैं, इस जिहादी संगठन से उन्हें भी अपना मेंबर मानने से इस संगठन ने इनकार कर दिया है। कुल मिलाकर पूरी कहानी में अब जब PFI बुरा फंस गया है तो उसने ये ड्रामा शुरू कर दिया है। लेकिन अब जो खुलासे हो रहे हैं उसके बाद PFI की मुश्किलें बढ़ गई हैं, क्योंकि अब इस संगठन पर जल्द ही बैन लगता दिखाई दे रहा है। एक तरफ PFI अपनी पोल खुलता देख तमाशे करने लगा है, तो दूसरी तरफ राष्ट्रपति चुनाव के बाद अब विपक्ष में उपराष्ट्रपति चुनाव को लेकर घमासान मचता दिखाई दे रहा है। उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए विपक्ष की ओर से राजस्थान की पूर्व राज्यपाल Margaret Alva को उम्मीदवार घोषित किया गया है, जिनका मुकाबला राजस्थान के मूल निवासी जगदीप धनखड़ से होगा। एनसीपी चीफ शरद पवार ने खुद उपराष्ट्रपति प्रत्याशी के लिए अल्वा के नाम का ऐलान किया है, लेकिन पवार के इस ऐलान ने काफी हद तक सभी को चौंका दिया है, क्योंकि अल्वा अपनी पार्टी में ही बड़बोली नेता के रूप में सुर्खियों में रही हैं। उन्होंने राजीव गांधी से लेकर sonia Gandhi तक पर संगीन आरोप लगाए हैं और कांग्रेस के कुछ नेताओं को भी नहीं बख्शा है। इन सब बातों के सामने होने के बाद भी Margaret Alva को प्रत्याशी बनाया गया है। अल्वा ने 2008 में कर्नाटक विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस हाईकमान पर टिकट बेचने का आरोप लगाया था। उस वक्त वो महाराष्ट्र, मिजोरम और पंजाब हरियाणा की प्रभारी थी। आगे राजीव कैबिनेट में अल्वा संसदीय कार्य और युवा विभाग की मंत्री रही, जबकि पीवी नरसिम्हा राव की सरकार में पब्लिक और पेंशन विभाग की वो मंत्री रही। लेकिन अल्वा ने अपनी पार्टी के इस एहसान का बदला बाद में आरोपों से चुकाया। उन्होंने राजीव गांधी ही नहीं बल्कि पार्टी अध्यक्ष रही sonia Gandhi तक को नहीं बख्शा। तुष्टिकरण की राजनीति पर राजीव गांधी को घेरते हुए अल्वा ने अपनी बायोग्राफी करेज एंड कमिटमेंट में खुलासा किया कि राजीव गांधी जब शाहबानो केस में Supreme Court के खिलाफ अध्यादेश लाने जा रहे थे, तब अल्वा ने उन्हें मौलवियों के आगे नहीं झुकने की सलाह दी थी, लेकिन उन्होंने अल्वा का सुझाव मानने से इनकार कर दिया था। लेकिन अल्वा के इतने संगीन आरोप के बाद भी कांग्रेस ने, हाईकमान ने कोई बड़ी कार्रवाई नहीं की। ऐसे ही Margaret Alva ने अपनी किताब में sonia Gandhi की कार्यशैली पर सवाल उठाते हुए यह आरोप लगा दिए थे कि sonia Gandhi पार्टी में मनमाने ढंग से फैसले लेती हैं। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह उन्हें अपने कैबिनेट में शामिल करना चाहते थे, लेकिन sonia Gandhi ने ऐसा नहीं होने दिया।
इसके अलावा मार्गरेट सोनिया पर पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव के शव का अपमान करने का भी आरोप लगा चुकी है। यही कारण है कि सोनिया और अल्वा के रिश्ते कभी ठीक नहीं रहे हैं। लेकिन अब जिस तरह से अल्वा की पूरी कुंडली निकाली गई है, उसके बाद ये सवाल उठने लाजमी है कि क्या sonia Gandhi ने बड़बोले बयानों और विवादों से नाता रखने वाली अल्वा को माफ कर दिया है? क्या सोनिया खुद के और पति राजीव के खिलाफ बोलने वाली Margaret Alva को उपराष्ट्रपति चुनाव में वोट देंगी? ऐसे ही राष्ट्रपति चुनाव में विपक्ष एनडीए के खिलाफ मजबूत प्रत्याशी उतारते उतारते बिफर गया था और मजबूरन यशवंत सिन्हा को उम्मीदवार बनाना पड़ा था। और अब फिर से उपराष्ट्रपति चुनाव में भी मार्गरेट के पुराने विवादों को देखते हुए विपक्ष फिर से बिखरता और मुंह की खाता दिखाई दे रहा है। चक्रव्यूह में मेरे साथ आज इतना ही। कल फिर कौन किसके चक्रव्यूह में फंसेगा, नए मुद्दों के साथ पेश होंगे और दिखाएंगे कई और सनसनीखेज खुलासे। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV.